हेलो एवरीवन, कल के लिए nifty और बैंक nifty के levels देखते हैं। मैंने आज क्या कहा था करने के लिए? मैंने कहा था कि आप कुछ ना करें, सिर्फ ऑब्जर्व करें, क्योंकि हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, टेक्निकल एनालिसिस वर्क नहीं करते इवेंट डे पे, और ये तो सबसे बड़ा इवेंट था। सो, मैंने फिर भी एक व्यू दिया था, कहा था कि ग्यारह बजे तक कंसोलिडेट करेगा, उसके बाद एक अपवर्ड मूव आ सकता है। काफ़ी अच्छा मूव आया अपवर्ड, बट वहाँ से डाउनवर्ड भी बहुत बड़ा मूव आया। एटीन थाउजेंड के एग्जैक्ट रेजिस्टेंस लेवल से वो शार्प डाउन ट्रेंड आ गया उसका। वैसे भी प्रिडिक्टेबल नहीं था, ठीक है। सो एक छोटा सा अपवर्ड ट्रेंड मैंने कैप्चर किया, छोटा सा ट्रेड लिया था, बाकी ऑब्जर्व किया। देखते हैं nifty fifty fifteen minute time frame. अगर कल कॉस्ट टू कॉस्ट खुलता है, गैप अप खुलता है, जैसे भी कंडीशंस है, अगर गैप अप खुलता है तो थोड़ा सा नीचे आ सकता है, ठीक है। और अगर कॉस्ट टू कॉस्ट खुलता है, गैप डाउन खुलता है, तो फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स वेट करना, थर्टी मिनट्स तक वेट करना और फिर उसके कंसोलिडेट करने देना। फिर एक मूव देता है अपवर्ड, तो सेवनटीन सेवन फिफ्टी तक आपका फर्स्ट टारगेट हो सकता है, उसके ऊपर एट फिफ्टी तक। अगर कंसोलिडेट करके ब्रेक होता है नीचे या फिर गैप अप होके ब्रेक करता है नीचे, तो सेवनटीन फाइव हंड्रेड फर्स्ट हमारा सपोर्ट होगा, उसके बाद सेवनटीन फोर हंड्रेड होगा। नेक्स्ट देखते हैं nifty bank fifteen minute time frame, consolidation करके जिस भी तरफ ब्रेक करेगा फोर्टी वन थाउजेंड का फर्स्ट लेवल है, ठीक है, वो वहाँ तक हम टारगेट रख सकते हैं। अगर कंसोलिडेट करके ब्रेक करता है तो फर्स्ट टारगेट थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड होगा, अगर वो भी ब्रेक होता है तो थर्टी नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड तक जा सकता है। अगर काफ़ी ज़्यादा गैप अप होता है तो नीचे एक ट्रेंड, शार्प ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा।